At the center of the controversy, after the violence also happened in Hooghly, Dilip Ghosh, member of parliament of the BJP, is also joining us now. Dilip Ghosh जी, दो दिन बाद राम नगमी जब खत्म हो गई है, तो शोभा यात्रा निकालने का क्या मतलब था? ममता दिदी कह रही है कि उस दिन आप यात्रा निकाली है. दो दिन बाद निकालना मतलब अब सिर्भ भड़कार है? उनको सम्भालने का जिम्मेदारी है, सरकार में उनको बोड़ दे के जिताया है, उनकी जिम्मेदारी है कानुववस्ता को चूस्त करें. अच्छा ये बताएगे, क्योंकि आप उस यात्रा का हिस्सा थे, अब ही ये बताया गया है कि जब मस्जिद के सामने से यात्रा निकल रही थी, तो कुछ नारे लगाए गए, किस तरीके के नारे लगाए गए, क्यों ये लगाए गए, आपने क्या देखा? देखिए, ये सब बहाना है, जहां कभी कोई गड़बर नहीं हुआ है, वहाँ भी हो रहा है, और नारे तो पुरा सहर में लग रहा था, हजारों लोग पुरा सहर में सुभाज आतरा चल रहा था, उनके पास कोई वीडियो रिकॉर्डिंग है, भड़कव ऐसा कोई नारा दिया है कुछ, उसके बाद भी लोग वहाँ खड़े थे, और लगातर पत्थरों आ रहा थे, खाले मस्जीद में नहीं है, मैं मस्जीद से 200-300 मिटर दूर था, वहां भी पत्थराओ हो रहा था, प कोई तो बंदू का भी वीडियो दे दिया है जो बंगाल से कोई मतलब ही नहीं है, इस मतलब क्या है, ब्रहमित करनी के प्रयास हो रही है, जिनको आता नहीं प्रशसन चलाना, आपका पुलीस परमिशन दिया है, आपका पूलीस साथ में चल रहा था, फिर कैसे घटबड हो हम तो खुद थे साथ में, सब जगा इस बार बोला गया था, कोई आस्त हात्यार नहीं है, सीधा धार्मिक सुभाजातर यह सा होता है, सांतिप्रूख होना, लोग नस्ते गाते चल रहे थे, डीजे बज रहा था, माइक बज रहा था, गाना बज रहा था, बैंड पार्टी च मुला है कि रमजान के दौरान कोई भी दंगा बाजी क्यों करेगा, क्योंकि उस वक्त तो रोजे चल रहे होते हैं, महमता बनार जी सबको क्लीन चीट देते हैं, पहले से ही, आप कोई भी वीडियो उठा के देख लिए, जो मीडिया ने भेजा, आम लोगों ने भी वीडि मांग रहा है, इससे संदे होता है कि उनने पहले मन तई करके रखा है कि क्या करना है, किसको दोसारपन करना है, मैं कर रहा हूं, जो भी दोसी हो, आप एक सेंट्रल एजेंसी द्वरा उसका इंक्वारी कराईए, सच सामने आ जाएगा, दोसी को सजा दीजिए, उनके तो हि नहीं हुआ, किसी को ना डंडा चला, ना किसी को आरेस्ट हुआ, ठीक नूपुर सर्मा वाली घटना में भी बंगाल में तीन दीन हंगामा चला, हमारे पार्टी उपीस जला दिया गया, मंदिर तोड़ा गया, दुकान लूटा गया, कुछ नहीं कारवाई की मौतर बेनार देते हैं, और इसलिए बार-बार दंगे होते हैं, या बार-बार क्लाशिस होते हैं, अरे हम तो एक सब्द भी नहीं बोला है, हम तो खुले जीप के उपर जा रहे थे, इतने लोग थे, लोग इतने उत्सा में से, हमें भास्वन देने की जुरूरत नहीं है, अगर है ऐसा निकाली रहे हैं, तो फिर आप जो अल्प संख्यक एरियाज है, जो माइनॉरिटी एरियाज है, उनके थुरू क्यों निकालते हैं, पूरे प्रदेश में कितने इलाके हैं, किसी और सड़क से आप ले जा सकते हैं, जानबुश के मस्जिद के सामने से ही क्यों निकालना है? ना कोई माइनॉरिटी एलाका हो गया, वो क्या प्रोहिबिटेड एलाका है क्या? हम माइनॉरिटी मेजुरिटी नहीं देखते हैं, पूरा समाज को एक देखते हैं, जैसा कि मोहराम का जुलूस पूरा बंगाल में घुमता है, तो पूरा बंगाल माइनॉरिटी का है क्या? पर फरक यह है कि मौर्रम के जूलूस निकलते हैं उसमें तलवारे नहीं होती है या फिर उसमें भड़काओ भाशर नहीं होंगे किसने बोला हिंदू मोहले में जाके लाठी तलवार खेला जाता है खुले आम यह भड़काओ नहीं है यह प्रोफोकेशन नहीं है रुकनी की हिम्मत है उनकी बंगाल मत यह भी हुआ है विजया दस्मी जिस दिन दुर्गाप प्रतिमा का विसरजन होता है उसी दिन महरम पड़ा था तो दुर्गाप विसरजन बंद करके महरम के लिए उनमुती दिया गया था उसके एंगेस्ट में लोगों ने हाई कोर्ट में जाकर उनमुती लिया कि हमारी ट्रेडिशन है विजया दस्मी के दीन ही भी सरजन होता है यह तो महुता बिनजी की सासन है पता चलता है को क्या चाह रही है कौन भड़काता है आगने साल आपसे पूछ रही हूँ आप कह रहे हैं कि अनाय ए पूर्ब होना चाहिए जो वेस बंगॉल में हो रहा है पर महराश्चा में भी हुआ है बिहार में भी हुआ है गुजरा़त में रामनवमी के दिन पत्थर बाजी हुई उसमें आपना एप्रोब क्यों नहीं मांग रहे हैं वहां तो आपकी सरकार है देखिए वहां बाइलेंस तो कहीं वह हो जकता है लेकिन सरकार क्या स्टेप लिया कितना दिर चला नूपुर सर्मा वाली घटना में एक दिन टेंसन हुआता देश में बंगाल में तीन दिन तक चलाता क्यों चलता है भंगाल में बार बार तो भी ये प्रसन आता है और वह स्टेटमेंट देते हैं कारवई नहीं करते हैं आators करे है ना कि यह सिसी का हिंमतना ऑग इंतर उत्सका करने करे ना किसी का उत्तरप्रदेश में हिम्मत है जाए वहां भी तैयार किया गा किसी की हिम्मत रहे रास्ता में उत्र नहीं बावाइश में नहीं जाएंगे तो प्रसासन ऐसा होता है बदमास लोग संध ठानरा चूप रहते हैं हमारे ग्रिवमंत्री जी ने बोल दिये हैं कि जो मतदयों ब僕 जानर प्रिविश कि यस जुवा रहे बद अध क्वांब तो वीत्स जिए, व्याज़, प्रेपिन बाइ देवी प्रेशने होगी.